नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ RJ Vrinda आपके साथ। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बढ़िया होंगे। दोस्तों, आज आपको सुना रही हूँ व्यंगकार हरिशंकर परसाई जी द्वारा लिखित एक व्यंग। तो लीजिए शुरू करती हूँ कहानी। एक बार वन के पशुओं को ऐसा लगा कि वे सभ्यता के उस स्तर पर पहुँच गए हैं जहाँ उन्हें एक अच्छी शासन व्यवस्था अपनानी चाहिए, और एक मत से ये तय हो गया कि वन प्रदेश में प्रजातंत्र की स्थापना हो। पशु समाज में इस क्रांतिकारी परिवर्तन से हर्ष की लहर दौड़ गई कि सुख, समृद्धि और सुरक्षा का स्वर्ण युग अब आने वाला है। प्रजातांत्रिक व्यवस्था होगी तो निश्चित ही सब कुछ बहुत अच्छा होगा। जिस वन प्रदेश में हमारी कहानी गुजरती है, उस गुजरती है उसमें भेड़ें बहुत ही नेक, ईमानदार, दयालु, निर्दोष पशु हैं जो कि घास तक को फूंक फूंक कर खाती हैं। भेड़ों ने सोचा कि अब हमारा भय दूर हो जाएगा, हम अपने प्रतिनिधियों से कानून बनवाएंगे जिसमें कोई भी जीव जंतु एक दूसरे को ना तो सताए और ना ही एक दूसरे को मारे, सब जियो और जीने दो के सिद्धांत में चलें। शांति, स्नेह, बंधुत्व और सहयोग पर समा-, सहयोग पर आधारित समाज हो। इधर भेड़ियों ने सोचा कि हमारा अब संकट काल आया। भेड़ों की संख्या इतनी अधिक है कि पंचायत में उनका बहुमत होगा और अगर उनको कानून बना दिया गया कि कोई पशु किसी को ना मारे तो हम खाएंगे क्या? क्या हमें घास चरना सीखना होगा? भाई हम तो भेड़ खाते हैं और यदि भेड़ को मार के हम नहीं खा पाएंगे तो फिर हम भोजन में ग्रहण क्या करेंगे? जो जो चुनाव समीप आता, भेड़ों का उल्लास बढ़ता जाता। चूंकि भेड़ें थी बहुत ज़्यादा संख्या में, और जो जो चुनाव समीप आता भेड़ियों का दिल बैठता जाता। एक दिन बूढ़े सियार ने भेड़िए से कहा, मालिक आजकल आप बड़े उदास रहते हैं। हर भेड़िए के आसपास दो चार सियार तो रहते ही हैं। जब भेड़िया अपना शिकार खा लेता है ना, तब ये सियार हड्डियों में लगे मांस को कुतर कर खाते हैं और हड्डियां चूसते रहते हैं। तो ये वही सियार हैं जो भेड़ों, भेड़िए के इर्द गिर्द घूमा करते हैं। ये भेड़िए के आसपास दुम हिलाते चलते हैं, उनकी सेवा करते हैं और मौके बेमौके हुआ हुआ चिल्लाकर उनकी जय बोलते हैं। तो बूढ़े सियार ने बड़ी गंभीरता से पूछा, महाराज आपके मुखचंद्र पर चिंता के मेघ क्यों छाए हैं? वो सियार कुछ कविता भी करना जानता होगा, पर शायद दूसरे की उक्ति को अपना बनाकर कहता हो। खैर, भेड़िए ने कहा, तुझे क्या मालूम नहीं है कि वन प्रदेश में नई सरकार बनने वाली है? हमारा राज्य तो अब गया। भेड़िए बड़ी बड़ी परेशानी में थे, टेंशन में थे वो ये सोचकर कि कहीं जो भेड़ों का राज आ गया तो भेड़ियों का क्या होगा। सियार ने दांत निपोर कर कहा, हम क्या जाने महाराज, हमारे तो आप ही माई बाप हैं, हम तो कोई और सरकार नहीं जानते। आपका दिया खाते हैं और आपके ही गुण गाते हैं। भेड़िए ने कहा, मगर अब समय ऐसा आ रहा है कि सूखी हड्डियाँ भी चबाने को नहीं मिलेंगी। सियार सब जानता था, मगर जानकर भी न जानने का नाटक करना ना आता तो सियार शेर ना हो गया होता भला। आखिर भेड़िए ने वन प्रदेश की पंचायत के चुनाव की बात बूढ़े सियार को समझाई और बड़े गिरे मन से कहा, चुनाव अब पास आता जा रहा है, अब यहाँ से भागने के सिवा कोई चारा नहीं, पर जाएँ भी तो कहाँ जाएँ? सियार ने कहा, मालिक सर्कस में भर्ती हो जाइए। भेड़िए ने कहा, अरे वहाँ भी शेर और रीछ को तो ले लेते हैं, पर हम इतने बदनाम हैं कि हमें वहाँ भी कोई नहीं पूछता। तो सियार ने खूब सोचकर कहा, अजायब घर में चले जाइए। भेड़िए ने कहा, अरे वहाँ भी जगह नहीं है, सुना है वहाँ आदमी रखे जाने लगे हैं। बूढ़ा सियार अब ध्यानमग्न हो गया। उसने एक आँख बंद की, नीचे के होंठ को ऊपर के दांत से दबाया और एक टक आकाश की ओर देखने लगा, जैसे कि भगवान से कनेक्शन जोड़ रहा हो। फिर बोला, बस सब समझ में आ गया। मालिक, अगर पंचायत में आप भेड़िया जाति का बहुमत हो जाए तो? भेड़िया चिढ़कर बोला, कहाँ की आसमानी बातें करता है? अरे हमारी जाति कुल दस फीसदी है और भेड़ें तथा अन्य पशु नब्बे फीसदी, भला वे हमें काहे को चुनेंगे? अरे कहीं जिंदगी अपने को मौत के हाथ सौंप सकती है? मगर हाँ, ऐसा हो सकता तो क्या बात थी। बूढ़ा सियार बोला, आप खिन्न मत होइए सरकार, एक दिन का समय दीजिए, कल तक कोई ना कोई योजना बन ही जाएगी। मगर एक बात है, आपको मेरे कहे अनुसार कार्य करना पड़ेगा। मुसीबत में पड़े फंसे भेड़िए ने आखिर सियार को अपना गुरु माना और आज्ञा पालन की शपथ ली। दूसरे दिन बूढ़ा सियार अपने तीन सियारों को लेकर आया। उनमें से एक को पीले रंग में रंग दिया, दूसरे को नीले में और तीसरे को हरे रंग में। भेड़िए ने देखा और पूछा, अरे ये कौन है? बूढ़ा सियार बोला, ये भी सियार है सरकार, मगर रंगे सियार। आपकी सेवा करेंगे, आपके चुनाव का प्रचार करेंगे। भेड़िए ने शंका की, शंका जाहिर की, मगर इनकी बात मानेगा कौन? ये तो वैसे ही छल कपट के लिए बहुत बदनाम है।
सियार ने भेड़िए का हाथ चूमकर कहा, बड़े भोले हैं आप सरकार। अरे मालिक, रंग रूप बदल देने से तो सुना है आदमी तक बदल जाते हैं, फिर तो ये सियार हैं। और तब बूढ़े सियार ने भेड़ियों का भी रूप बदला, मस्तक पर तिलक लगाया, भेड़ियों के गले में कंठी पहनाई और मुंह में घास के तिनके खोस दिए। देखा, पूरी काया पलट कर दी थी भेड़ियों की। बोला, अब आप पूरे संत हो गए हैं, अब भेड़ों की सभा में चलेंगे, मगर तीन बातों का ख्याल रखना, अपनी हिंसक आंखों को ऊपर मत उठाना, हमेशा जमीन की ओर देखना और कुछ बोलना मत, नहीं तो सब पोल खुल जाएगी और बहुत सी भेड़ें आएंगी, सुंदर सुंदर, मुलायम मुलायम, तो उनको देखकर अपने मन पर नियंत्रण रखना, किसी को तोड़ के खा मत लेना। भेड़िए ने पूछा, लेकिन रंगे सियार क्या करेंगे, ये किस काम आएंगे भला? तब बूढ़ा सियार बोला, ये बड़े काम के हैं, आपका सारा प्रचार यही तो करेंगे, इन्हीं के बल पर आप चुनाव लड़ेंगे। ये पीला वाला सियार बड़ा विद्वान है, विचारक है, कवि भी है और लेखक भी। ये नीला सियार नीला और पत्रकार भी है, और ये हरा धर्मगुरु। बस अब चलिए। जरा ठहरो, भेड़िए ने बूढ़े सियार को रोका। कवि, लेखक, नेता, विचारक, ये तो सुना है बड़े अच्छे लोग होते हैं, और ये तीनों? बात काटकर सियार बोला, ये तीनों सच्चे नहीं हैं, रंगे हुए हैं महाराज। अब चलिए, देर मत करिए। और वे सब चल पड़े। आगे बूढ़ा सियार था, उसके पीछे रंगे सियारों के बीच भेड़िया चल रहा था। मस्तक पर तिलक, गले में कंठी, मुख में घास के तिनके, धीरे धीरे चल रहा था भेड़िया। अत्यंत गंभीरता पूर्वक सर झुकाए विनय की मूर्ति प्रतीत हो रहा था उस समय संत बना हुआ भेड़िया। उधर एक स्थान पर कई सारी भेड़ें इकट्ठी हो गई थी उस संत के दर्शन के लिए जिसकी चर्चा बूढ़े सियार ने फैला रखी थी, जिसके बारे में सारी भेड़ों को बता रखा था कि सियार अब संत बन गया है। चारों सियार भेड़िए की जय बोलते हुए भेड़ों के झुंड के पास आए। बूढ़े सियार ने एक बार जोर से संत भेड़िए की जय बोली। भेड़ों में पहले से ही यहाँ वहां बैठे सियारों ने भी जोर से जय की ध्वनि लगाई। भेड़ों ने देखा तो वे बोली, अरे भागो भागो, यह तो भेड़िया है। तुरंत बूढ़े सियार ने उन्हें रोक कर कहा, भाइयों और बहनों, अब भय मत करो, भेड़िया राजा संत हो गए हैं। उन्होंने हिंसा बिल्कुल छोड़ दी है, उनका हृदय एकदम परिवर्तित हो गया है। वे आजकल घास खा रहे हैं, रात दिन भगवान के भजन और परोपकार में लगे रहते हैं। उन्होंने अपना जीवन जीव मात्र की सेवा में अर्पित कर दिया है। अब वे किसी का दिल नहीं दुखाते, किसी का रोम तक नहीं छूते।
और जानते हैं, भेड़ों से उन्हें विशेष प्रेम है। इस जाति ने जो कष्ट सहे हैं ना, उनकी याद कभी कभी करके भेड़िया संत की आंखों में आंसू आ जाते हैं। उनकी अपनी भेड़िया जाति ने जो अत्याचार आप पर किए हैं, उनके कारण भेड़िया संत का माथा लज्जा से झुका हुआ है, सो झुका हुआ ही है, जिसे आप देख सकते हैं। परंतु वे शेष जीवन आपकी सेवा में लगाकर तमाम पापों का प्रायश्चित करेंगे। आज सवेरे की ही बात है, एक मासूम भेड़ के बच्चे के पांव में कांटा लग गया तो भेड़िया संत ने उसे दांतों से निकाला। दांतों से? पर जब वह बेचारा कष्ट से चल बसा तो भेड़िया संत ने सम्मान पूर्वक उसकी अंत्येष्टि क्रिया की। उनके घर के पास जो हड्डियों का ढेर लगा है ना, उसके दान की घोषणा उन्होंने आज सवेरे ही की है। अब तो वह सर्वस्व त्याग चुके हैं। अब आप उनसे भय बिल्कुल भी मत कीजिए, उन्हें अपना भाई समझें। बोलो सब मिलकर संत भेड़िया जी की जय। और इस तरह से सियार सारी भेड़ों को ये बातें समझा रहा था। भेड़िया जी अभी तक उसी तरह गर्दन डाले नीचे झुकाए विनय की मूर्ति बने बैठे थे, जैसे मानो सच में वो संत हों। बीच में कभी कभार सामने की ओर इकट्ठी भेड़ों को देख लेते और अपनी टपकती हुई लार को गुटक जाते। बूढ़ा सियार सियार फिर बोला, भाइयों और बहनों, मैं भेड़िया संत से अपने मुखारबिंद से आपको प्रेम और दया का संदेश देने की प्रार्थना करता, पर प्रेमवश उनका हृदय भर आया है। वह गदगद हो गए हैं और उनका कंठ रुद्ध गया है, अवरुद्ध हो गया है करुणा के कारण। वे बोल नहीं सकते। अब आप इन तीनों रंगीन प्राणियों को देखिए, आप इन्हें ना पहचान पाए होंगे। पहचाने भी कैसे? ये इस लोक के जीव तो है नहीं, ये तो स्वर्ग के देवता हैं जो हमें सदुपदेश देने के लिए पृथ्वी पर उतारे गए हैं। ये पीले वाले जो आप देख रहे हैं विचारक हैं, कवि हैं, लेखक हैं। नीले नेता हैं और स्वर्ग के पत्रकार हैं और हरे वाले धर्मगुरु हैं। अब कविराज आपको स्वर्ग संगीत सुनाएंगे। हाँ कवि जी। फिर पीले सियार को हुआ हुआ के सिवा तो कुछ आता नहीं था, हुआ हुआ चिल्ला दिया। शेष सियार भी हुआ हुआ बोल पड़े। बूढ़े सियार ने आंख के इशारे से शेष सियारों को मना कर दिया और चतुराई से बात को यूं कहकर संभाला, भाई कवि जी को तो कोरस में गीत गाते हैं, पर कुछ समझे आप लोग? अरे आप कैसे समझ सकते हैं? अरे कवि की बात अगर सबकी समझ में आ जाए ना तो फिर वो कवि काहे का। उनकी कविता में से शाश्वत के स्वर फूट रहे थे।
वे कह रहे कह रहे हैं कि जैसे स्वर्ग में परमात्मा वैसे ही पृथ्वी पर भेड़िया। हे भेड़िया जी, महान, आप सर्वत्र व्याप्त हैं, सर्वशक्तिमान हैं। प्रातः आपके मस्तक पर तिलक करती है, साँझ को उषा आपका मुख चूमती है। पवन आप पर पंखा करता है और रात्रि को आपकी ही ज्योति लक्ष लक्ष खंड होकर आकाश में तारे बनकर चमकती है। हे विराट, आपके चरणों में इस शूद्र का प्रणाम है। फिर नीले रंग के सियार ने कहा, निर्बलों की रक्षा बलवान ही कर सकते हैं। भेड़ें कोमल हैं, निर्बल हैं, अपनी रक्षा नहीं कर सकती ना। भेड़िए बलवान हैं, इसीलिए उनके हाथों में अपने हितों को छोड़ निश्चिंत हो जाओ। वे भी तुम्हारे भाई हैं। आप एक ही जाति के हो, तुम भेड़, वो भेड़िया। कितना कम अंतर है भेड़ और भेड़िए में। और बेचारा भेड़िया व्यर्थ ही बदनाम कर दिया गया है, वह भेड़ों को खाता है। अरे खाते और हैं, हड्डियाँ उनके द्वार पर फेंक जाते हैं और नाम हो जाता है कि भेड़िए भेड़ को खाते हैं। ये व्यर्थ बदनाम होते हैं। तुम लोग तो पंचायत में बोल भी नहीं पाओगे। भेड़िए बलवान होते हैं, यदि भेड़ों पर कोई संकट आया, कोई अन्याय हुआ तो वे डट कर लगेंगे, लड़ेंगे। इसीलिए अपने हित की रक्षा के लिए भेड़ियों को चुनकर पंचायत में भेजो। बोलो संत भेड़िया की जय। फिर हरे रंग के धर्मगुरु ने उपदेश दिया, जो यहाँ त्याग करेगा वह उस लोक में पाएगा, जो यहाँ दुख भोगेगा वह वह वहाँ पर सुख पाएगा, जो यहाँ राजा बनाएगा वह वहाँ पर राजा बनेगा, जो यहाँ वोट देगा वो वहाँ वोट पाएगा। इसीलिए सब मिलकर भेड़ियों को वोट दो, वे दानी हैं, परोपकारी हैं, संत हैं, मैं उनको प्रणाम करता हूँ। और इस तरह तीनों सियार भेड़ियों के हित में उनके लिए जिताने की बातें करते रहे। यह एक भेड़िए की कथा नहीं है, सब भेड़ियों की कथा है। सब जगह इस प्रकार प्रचार हो गया और भेड़ों को विश्वास हो गया कि भेड़ियों से बड़ा उनका कोई हितचिंतक, हितैषी, उनका रक्षक कोई नहीं है। और जब पंचायत का चुनाव हुआ तो भेड़ों ने अपने हित रक्षा के लिए भेड़ियों को चुना और पंचायत में भेड़ों के हितों की रक्षा के लिए भेड़िए प्रतिनिधि बनकर रह गए। और पंचायत में भेड़ियों ने भेड़ों की भलाई के लिए, जानते हैं जो सबसे पहला कानून बनाया वो क्या था? पंचायत में भेड़ियों ने सबसे पहले भेड़ों की भलाई के लिए जो पहला कानून बनाया वो था कि हर भेड़ियों को सवेरे नाश्ते के लिए भेड़ का एक मुलायम बच्चा दिया जाएगा। दोपहर के भोजन में एक पूरी भेड़ तथा शाम को स्वास्थ्य के ख्याल से कम खाना चाहिए, इसलिए आधी भेड़ दी जाएगी। तो दोस्तों, ये थी हरिशंकर परसाई जी द्वारा लिखित एक व्यंग जिसका शीर्षक था भेड़ें और भेड़िए। दोस्तों, भेड़ और भेड़िए पर आधारित ये कहानी उम्मीद है आप सभी को बहुत पसंद आई होगी। बहुत जल्दी एक कहानी के साथ आपसे फिर होगी हमारी मुलाकात। मैं थी वृंदा आपके साथ, जल्दी से नई कहानी के साथ आपसे फिर मिलते हैं, बातें करते हैं। दोस्तों, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल Pradhan Nama को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करें, लाइक करें और अपने कमेंट के द्वारा हमें ज़रूर बताइएगा आपको हमारी कहानी कैसी लगी। तो जल्द होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए वृंदा को दीजिएगा इजाज़त। नमस्कार।